Hello everyone, welcome to Study Ican part of Unacademy. आज है 22 फरवरी 2021 और आज की इस वीडियो में हम करंट अफेयर के क्वेश्चन करने वाले हैं जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो हम शुरू करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। ग्रैंड स्लैम की प्रमुख ड्रॉ में पहुंचने वाली पांचवी भारतीय महिला कौन है? A Sania Mirza, B Saina Nehwal, C है अंकिता रैना, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर होगा हमारा C option Ankita Raina. Next question, question two, Naomi Osaka नए साल के पहले tennis grand slam Australia Open की महिला सिंगल का खिताब जीता, वह किस देश की हैं? A Japan, B Australia, C England, D है अमेरिका। तो इसका सही आंसर होगा हमारा ए ऑप्शन जापान। बात करें तो ओसाका की, यह तीस साल में पहले चार ग्रैंड स्लैम फाइनल जीतने वाली पहली महिला बन गई हैं। तेईस साल की ओसाका के करियर का यह दूसरा ऑस्ट्रेलिया ओपन और चौथा ग्रैंड स्लैम खिताब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये रहा स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर थ्री, वायु प्रदूषण से सबसे अधिक प्रभावित होने वाले शहरों में भारत का तीसरा शहर कौन बन गया है? A New Delhi, B Mumbai, C Bengaluru, D है कोलकाता। तो इसका सही आंसर होगा सी ऑप्शन बेंगलुरु। बेंगलुरु की बात करें तो यह कर्नाटक की राजधानी है, है। मुख्यमंत्री हैं वी ए येदियुरप्पा हैं। लोकसभा सीटें यहाँ पे अट्ठाईस हैं, विधानसभा सीटें यहाँ पे दो सौ पच्चीस हैं, पच्चीस हैं, राज्यसभा सीटें हैं यहाँ पे बारह। यहाँ के गवर्नर हैं वजूभाई वाला। यहाँ का नृत्य प्रमुख नृत्य है Yakshagana, Kunita, Karaga. Next question, question number four, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मंदिर में रथ का उद्घाटन किया है? A Haryana, B Andhra Pradesh, C Uttar Pradesh, D है मध्य प्रदेश। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए हरियाणा, नहीं मध्य प्रदेश, ए ऑप्शन मध्य प्रदेश। बात करें मध्य प्रदेश की तो इसका स्थापना हुई थी एक नवंबर उन्नीस सौ पैंसठ में। यहाँ पे लोकसभा सीटें हैं पच्चीस, राज्यसभा सीटें हैं ग्यारह और विधानसभा सीटें हैं एक सौ पिचहत्तर। बात करें राजधानी की तो इसकी तीन राजधानियां हैं। विधायी की राजधानी है अमरावती, प्रशासनिक राजधानी है विशाखापट्टनम और न्यायिक राजधानी है कुर्नूल। मुख्यमंत्री हैं यहाँ के जगन मोहन रेड्डी, राज्यपाल हैं विश्वभूषण हरिचंदन जी, नृत्य है यहाँ का Kuchipudi. Next question, question number five, सामाजिक न्यायिक न्याय का विश्व दिवस कब मनाया जाता है? ए ऑप्शन उन्नीस फरवरी, बी ऑप्शन है बीस फरवरी, सी ऑप्शन है इक्कीस फरवरी, डी ऑप्शन है बाईस फरवरी। इसका सही आंसर होगा हमारा बी ऑप्शन बीस फरवरी।
यह पूरे विश्व में प्रतिवर्ष 20 फरवरी को मनाया जाता है। 10 जून 2008 को निष्पक्ष वैश्वीकरण के लिए सामयिक न्यायिक न्याय पर आईएलओ घोषणा को अपनाया गया। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की स्थापना हुई थी इस टाइम 1919 में। इसकी मुख्यालय है जिनेवा, स्विट्जरलैंड में। महानिदेशक हैं Guy Ryder. Next question, question six, बयासी राष्ट्रीय टेबल टेनिस चैंपियनशिप में एकल खिताब किसने जीता? A Sania Batra, B Saina Nehwal, D है अश्विन कुमार, नहीं सी है अश्विन कुमार, डी है सानिया मिर्जा। तो इसका सही आंसर होगा ए ऑप्शन सानिया बत्रा। बात करें तो इनकी भारत की शीर्ष श्रेणी में की टेबल टेनिस खिलाड़ी मनिका बत्रा ने हरियाणा के पंचकूला में ताऊ देवी ला ताऊ देवी लाल लाल स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स में बयासीवीं senior national table tennis championship जीतने के लिए महिला एकल फाइनल में रीत ऋषिया को चार दो से हराया। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात, हाल ही में राष्ट्र प्रथम बयासी वर्षों की स्वर्ण गाथा नामक पुस्तक के विमोचन किसने किया? A Narendra Modi, B Amit Shah, C है राजनाथ सिंह, डी रामनाथ कोविंद। इसका सही आंसर होगा B option Amit Shah. Next question, DRDO ने Helian Helina Dhruvastra anti tank guided missile का सफलतापूर्वक निरीक्षण कहाँ किया? A Odisha, B Rajasthan, C Andhra Pradesh, D है मध्य प्रदेश। इसका सही आंसर होगा हमारा राजस्थान, बी ऑप्शन। बात करें तो राजस्थान की राजधानी है जयपुर। भारत की सबसे बड़ा राज्य भी राजस्थान है। मुख्यमंत्री है यहाँ के अशोक गहलोत गहलोत, गवर्नर है यहाँ के कलराज मिश्रा। लोकसभा सीटें यहाँ पे 25, विधानसभा सीटें यहाँ पे 200 और राज्यसभा सीटें हैं 10। बात करें यहाँ के लोक नृत्य की तो घूमर, कल बेली बेली रिया यहाँ का मुख्य नृत्य है। प्रमुख झीलें यहाँ पे सांभर झील, डिडवाना झील, फतेह सागर झील। जनजाति है यहाँ की मीणा, सहरिया, सांसी, गरासिया, भील, बंजारा और कोली।
नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन, एंट्रियास्टिक पर टूर्नामेंट में देश को पहला गोल्फ दिलाने वाली अलीफा गोल्ड दिलाने वाली अलीफी अल्फिया किस खेल से संबंधित है? ए बॉक्सिंग से, बी पोलो से, सी गोल्फ से, इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर होगा ए ऑप्शन बॉक्सिंग से। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश के तेज गेंदबाज धम्मिका प्रसाद ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया है? A Bangladesh, B Pakistan, C Sri Lanka, D है भारत। तो इसका सही आंसर होगा हमारा सी ऑप्शन श्रीलंका। श्रीलंका की करेंसी है श्रीलंकाई रुपया। राष्ट्रपति है यहाँ के गोताबाया राजपक्षे, प्रधानमंत्री है यहाँ के महिंद्रा राजपक्षे और सबसे ऊंची चोटी है यहाँ पे माउंट पेंट्रो। सबसे बड़ी नदी है वेली गंगा।
स्टूडेंट्स, आज मैं आपको Unacademy के बारे में बताऊंगा। अगर आप MPPSC या मध्य प्रदेश पुलिस की तैयारी कर रहे हैं तो Unacademy आप लोगों के लिए लेकर आया है Free Test Series। तो आइए जानते हैं कौन-कौन सी टेस्ट सीरीज़ है आप लोगों के लिए। देखिए, जो भी स्टूडेंट MPPSC की तैयारी कर रहे हैं तो Unacademy आप लोगों के लिए लेकर आया है Championship MPPSC Prelims 2020। जी हाँ दोस्तों, आपको यहाँ पर टेस्ट सीरीज़, अ, आपकी एग्ज़ाम की तैयारी के साथ-साथ यहाँ पर आपको मौका मिलेगा एक महीने का Unacademy का प्लस सब्सक्रिप्शन पाने का, बिल्कुल फ्री सब्सक्रिप्शन पाने का मौका आपको यहाँ पर मिलेगा। ये टॉप 3 रैंकर के लिए रहेगा और ये आपका रहेगा एग्ज़ाम इसका सुबह 10 से 12 बजे के बीच में, तो आप इसको ज़रूर अटेंड कीजिए। इसके अलावा अगर आप लोग जो भी MP Police की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों के लिए भी एक सिमिलर मॉक टेस्ट है Unacademy के द्वारा और आपको भी यहाँ पर मौका मिलेगा फ्री सब्सक्रिप्शन पाने का एक महीने का। तो आप ये टेस्ट सीरीज ज़रूर अटेंड कीजिए। इसका टाइमिंग आप लोग देख लीजिए, यहाँ पर लिखा हुआ है सुबह 10 से 12 बजे के बीच में रहेगा। इसके अलावा दोस्तों, आज मैं आपको Unacademy के कुछ प्लस फीचर्स के बारे में बताऊंगा, जैसे कि आप यहाँ पर अपने फेवरेट एजुकेटर के साथ पढ़ सकते हैं, कंप्लीट एग्जाम प्रिपरेशन आपको यहाँ पर रेगुलर डाउट क्लियर सेशन और फुल टेस्ट सीरीज़, बहुत कुछ आपको यहाँ पर मिलता है। तो चलिए हम लोग प्लस सब्सक्रिप्शन के बारे में भी देखते हैं। देखिए, पहले मैं आपको फ्री और प्लस के बारे में बता दूंगा। देखिए, अगर आपको फ्री में कुछ आपको लिमिटेड सिलेबस वगैरह होते हैं, लिमिटेड प्रैक्टिस टेस्ट और लिमिटेड पीडीएफ, लेकिन प्लस सब्सक्रिप्शन में आपको कंप्लीट सिलेबस और complete practice test, unlimited PDF notes, unlimited practice test, regular doubt clear, बहुत कुछ आपको यहाँ पर मिलता है। इसके अलावा और भी बहुत सारे फीचर्स हैं, आप लोग देख सकते हैं, डेली क्विजेज वगैरह और भी देख सकते हैं, बहुत सारे फीचर्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, पीडीएफ नोट्स और भी बहुत कुछ। तो चलिए हम लोग Unacademy के बैचेस के बारे में देख लेते हैं। देखिए, Unacademy आप लोगों के लिए लेकर आया है अचीवर बैच, जिसमें MPPSC Prelims 2020 की ये स्प्रिंट कोर्स है, जो कि एमसीक्यू के माध्यम से आपको यहाँ पर तैयारी कराई जाएगी। 18 फरवरी से स्टार्ट हो रहा है आप लोग ध्यान रखिएगा डेट 18 फरवरी और ये हिंदी मीडियम का बैच है, ठीक है। तो आप इसको बिल्कुल इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। तो कुछ ही दिन बचे हुए हैं। अगर आपको 10% डिस्काउंट चाहिए तो आप लोग मेरा रेफरल कोड भी यूज़ करिएगा, कभी भी आप लोग कोई सा भी कोर्स लेते हैं तो। देखिए, अगर आपको फाउंडेशन बैच के बारे में हम बात करें तो Unacademy आप लोगों के लिए 10 महीने का MPPSC foundation बैच लेकर आया है। ये इंग्लिश मीडियम के लिए बैच है, ये भी 18 फरवरी से स्टार्ट हो रहा है, तो आप इसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। MP के टॉप एजुकेटर के साथ आपको यहाँ पर पढ़ने का मौका मिलेगा। एक और Unacademy का बैच है आप लोगों के लिए MPPSC 2022, तो लक्ष्य 2022 MPPSC और फाउंडेशन कोर्स बैच है, प्री और मेंस दोनों के लिए। ये हिंदी मीडियम का बैच है और जो कि 19 फरवरी से स्टार्ट हो रहा है, तो आप इस बैच को भी ज्वाइन कर सकते हैं। MP के टॉप एजुकेटर के साथ आपको यहाँ पर पढ़ने का मौका मिलेगा। देखिए दोस्तों, बेस्ट एजुकेटर है इंडिया के और MP के टॉप एजुकेटर सब टीचर्स आपको यहाँ पर पढ़ाएंगे स्टूडेंट्स, तो आप लोग बिल्कुल प्लस सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। ध्यान रखिएगा, आपको अभी 10% का डिस्काउंट मिल रहा है और 1 मार्च से आपका ये डिस्काउंट जो है सब्सक्रिप्शन पर 10% से 5% हो जाएगा, इसलिए आप लोग जल्दी करें। 10% का डिस्काउंट लेने के लिए आप लोग अब मेरा रेफरल कोड यूज़ करें, study icon, S T U D Y study icon, इसको आपको इस्तेमाल करना है रेफरल कोड, तब जाके आपको जो है फ़ीस में 10% डिस्काउंट मिल जाएगा। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको यही जानकारी देना चाह रहा था।